Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi. आज मैं आपके सामने grand slam 2022 डिस्कस करने वाला हूं। तो देखते हैं grand slam किस किस बार इस बार जो विनर्स रहे उनके नाम डिस्कस करेंगे। एग्जाम में क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है, याद रखिएगा। और grand slam की बात करूं तो चार ऐसे grand slam हैं और किस स्पोर्ट्स में खेले जाते हैं, tennis में खेले जाते हैं। तो चलिए देखते हैं लॉन tennis में कौन कौन से ऐसे चार grand slam है जिसको हमको डिस्कस भी करना है और विनर्स कौन कौन है। तो लेट्स स्टार्ट. तो सबसे पहले स्टार्ट करने से पहले पहले तो ये पता होना चाहिए कि चार ग्रैंड स्लैम्स होते कौन कौन से हैं। तो पहला है ऑस्ट्रेलियन ओपन, ठीक है, रिमेंबर ये हार्ड कोर्ट में खेला जाता है। किस कोर्ट में खेला जाता है लॉन tennis? हार्ड कोर्ट में, और ये मिड जैन के अराउंड ये इवेंट होता है। ओके, फ्रेंच ओपन की बात करें तो क्ले कोर्ट में खेला जाता है। ओके, और ये मई और अर्ली जून में आप इसको देखेंगे, that is French open. मतलब सबसे पहले ऑस्ट्रेलियन ओपन, फिर फ्रेंच ओपन होता है, फिर विंबलडन होता है जो कि ग्रास कोर्ट में खेला जाता है और ये जून जुलाई के बीच में होता है, रिमेंबर। और लास्ट जो होता है that is US open, और ये भी हार्ड कोर्ट में खेला जाता है और आप इसको देखेंगे ये होता है सितंबर में। तो देखा जाए तो 2022 की बात करें तो चारों इवेंट्स हो चुके हैं, ऑस्ट्रेलियन, फ्रेंच, विंबलडन और us open. अब किसने कौन सा जीता है उसको डिस्कस करेंगे, बट उससे पहले मैं एक पॉइंट और बताना चाहूंगा। क्वेश्चन कभी-कभी आता है सबसे ओल्डेस्ट कौन सा है इसमें, याद रखिएगा। तो सबसे ओल्डेस्ट इन चार grand slam में वो है विंबलडन, that is 1877 से स्टार्ट हुआ था। सेकंड में है us open 1881 में, फ्रेंच ओपन 1891 में और australian open 1905 में। तो सबसे लेटेस्ट जो है वो है australian open, जो सबसे पहले स्टार्ट भी होता है, मैंने अभी आपको बताया। एक क्वेश्चन कभी-कभी एग्जाम में भी आता है, इन चार grand slam में सबसे ज्यादा प्राइस मनी किस grand slam में मिलती है, तो वो आपको याद रखना है the US open grand slam जो है, याद रखिएगा, इसमें आपको सबसे ज्यादा प्राइस मनी मिलती है। तो कभी-कभी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि सबसे ज्यादा प्राइस मनी किस grand slam में, तो आंसर है us open, ठीक है। तो ये बेसिक आपको ग्रैंड स्लैम्स के बारे में याद रखना है। चलिए अब डिस्कस करते हैं 2022 में किस किस को grand slam मिले हैं और क्वेश्चन किस तरह फ्रेम किए जाते हैं। देखिए इसमें जो मैं इवेंट्स बताऊंगा, सबसे पहले बताता हूं जो सबसे पहला इवेंट हुआ that is Australian grand slam. याद रखिएगा अब ये जो अभी हुआ 2022 में कौन से एडिशन का था, ओके, तो याद रखिए हंड्रेड एंड टेंथ एडिशन। कभी-कभी ये भी क्वेश्चन आता है तो याद रखना हंड्रेड टेंथ एडिशन का था। अब आपको याद रखना है मेंस सिंगल और वुमेन सिंगल किसने जीता है, किसको हराया, मतलब रनर अप भी आप देख सकते हो, एग्जाम में कभी-कभी पूछे जा रहे हैं ऐसे क्वेश्चन, बट एटलीस्ट आपको विनर्स तो याद होना ही चाहिए, ये तो एक कॉमन चीज आपको याद रखनी पड़ेगी। और विनर्स जहां से उनकी कंट्रीज भी आप याद कर लें तो ज्यादा बेटर है। देखिए इसकी पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगी। टेलीग्राम ग्रुप का नाम है Dewashish Sir ऑफिशियल, आप चाहें तो टेलीग्राम ग्रुप सर्च कर सकते हो, उसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर रखा है। तो रनर अप आप मेरी टेलीग्राम की पीडीएफ में आपको दे दूंगा तो आप गो थ्रू कर सकते हैं, बट विनर एटलीस्ट याद रखो, ठीक है। जैसे कि मेन सिंगल का कौन है, राफेल नडाल है जो कि स्पेन से बिलोंग करते हैं, रिमेंबर। और वुमेन सिंगल किसने जीता है, एशले बार्टी है जो ऑस्ट्रेलियन है, रिमेंबर, उन्होंने इस बार को ऑस्ट्रेलियन ओपन जीता है। तो ये तो आपको याद रखना है। अब किसको हराया है मैंने आपको बताया ना, पीडीएफ में आपको दे दूंगा, अब एक बार गो थ्रू कर लेना, क्योंकि देखो ज्यादा नाम याद करोगे तो हो सकता है कहीं आप विनर ना भूल जाओ रनर अप के चक्कर में, ठीक है। तो विनर तो एटलीस्ट याद रखो, ठीक है।
अब देखो इसी में अगर हम बात करते हैं ऑस्ट्रेलियन ओपन की, तो इसमें मेंस डबल भी होता है, वुमेन्स डबल भी होता है और मिक्स डबल भी होता है। तो इसमें भी आप एक बार जस्ट लाइट नोट पे गो थ्रू कर लो, हो सकता है क्वेश्चन आ जाए तो डिफिकल्ट हो तो आपके एग्जाम में हेल्प कर जाएगा। ओके, तो मेंस डबल में आप देखिए, अ, कोकिनाकिस करके नाम दिया हुआ है और दूसरा दिखा है, अ, किर्गियोस, दोनों ही जो कि ऑस्ट्रेलिया के हैं, तो ऑस्ट्रेलियन ओपन है, दोनों ऑस्ट्रेलिया से बिलोंग करते हैं, ऐसे याद कर सकते हो। वुमेन्स डबल की बात करें तो इन दोनों का नाम तो बहुत इंपॉर्टेंट है, बारबोरा और कटरीना, याद रखिएगा। ये एंड लेक्चर में आपको समझ में आ गया दोनों का नाम क्यों इंपॉर्टेंट है। चार में से तीन grand slam में वुमेन्स डबल तो इन दोनों ने ही जीता है, इसलिए इनका नाम याद रख लेना, याद रखें बारबोरा और कटरीना। और देखिए द-, अगर इनकी कंट्री देखेंगे, चेक रिपब्लिक इनकी कंट्री है, ठीक है। कटरीना कैफ आपने इंडिया में भी सुना होगा, तो यहाँ से आप याद कर सकते हो, ठीक है। मिक्स डबल में देखें तो क्रिस्टीना और इवान जो है वो उन्होंने इस बार जीता है। अब देखिए ये किस कंट्री से बिलोंग करते हैं, आई डोंट थिंक सो ये याद करने की जरूरत है, गो थ्रू कर लो, मेरे ख्याल से ये वाला नाम ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा एग्जाम्स में, ठीक है। चलिए आगे आते हैं, नेक्स्ट grand slam की ओर मूव करते हैं, दैट इज फ्रेंच ओपन। अब फ्रेंच ओपन जो 2022 में हुआ उसका कौन सा एडिशन था, तो वन ट्वेंटी सिक्स्थ एडिशन था। ये क्वेश्चन फ्रेम किया जा सकता है, ओके। अब विनर, तो विनर मेन सिंगल में थे रफाल नडाल, आपने अगेन अभी कुछ देर पहले इनका नाम सुना। और दूसरा थे इगा स्वातिक, इनका नाम भी इंपॉर्टेंट है, इगा स्वातिक जो पोलैंड से बिलोंग करती हैं। और रफाल नडाल कहां से बिलोंग करते हैं, स्पेन से। अगेन किसको हराया, मैं फिर से रिपीट करूंगा, गो थ्रू कर लेना, रोड है और यहाँ कोको है जो वुमेन्स में है, ठीक है, बट एटलीस्ट विनर्स तो आपको याद होना चाहिए, ओके। अब इसी में आप देखेंगे तो, अ, हम बात करते हैं मेंस डबल्स, वुमेन्स डबल्स और मिक्स डबल की, ठीक है। तो यहाँ मेंस डबल्स देखिए आप, मार्केलो है, ठीक है, जूलियन रोजर है, ठीक है, अगेन जस्ट लाइट नोट पे गो थ्रू कर लो। वुमेन्स डबल में देखो क्रिस्टीन, क्रिस्टीना है, कार-, कैरोलिन है, ठीक है। यहाँ देखिए मिक्स्ड, अ, वुमेन्स डबल जो देखिए वो जो है यहाँ पर अलग पर्सनालिटी आ रही थी, ठीक है। जबकि आप अब आगे बढ़ने वाले जितने भी दो grand slam आएंगे वहीं पर जिसने ऑस्ट्रेलियन ओपन जीता था उसी का नाम आएगा, ठीक है। तो ये एक बार गो थ्रू कर ले, दोनों ही फ्रांस की हैं, फ्रांस में ही हो रहा था, ठीक है। मिक्स डबल देखें तो एना है और कुलू है, रिमेंबर। तो ये अगेन मैं फिर से कहूंगा ये वाला सेक्शन इतना चांसेस कम होता है, ठीक है, बट सिंगल्स वाले तो ज्यादातर क्वेश्चन आते हैं, इवन रनरअप भी आते हैं और विनर्स भी आते हैं, ठीक है। इसको आप जस्ट एक बार गो थ्रू कर लेना, ऑप्शन देख के शायद आप पहचान जाओ, ठीक है। अ, नेक्स्ट जो है विंबलडन है, दैट इज 135th एडिशन। इस बार का एडिशन कौन सा नंबर का था, 135th एडिशन था। अब इसकी कैटेगरी देखा तो मेन सिंगल नोवाक जोकोविच सर्बिया के बिलोंग करते हैं, आई थिंक आपने इनकी इमेज देख रखी होगी, ठीक है। और दूसरी है एलिना, ठीक है, राबिकिना, नाम भी देखिए अ-, अजीब सा लग रहा है, और ये कजाकिस्तान से बिलोंग करती हैं, ठीक है। इन्होंने वुमेन सिंगल जीता है। अब देख सकते हैं यहाँ पर अगेन रनर अप यहाँ पर ही मेंशन है, गो थ्रू आप कर सकते हो, बट एटलीस्ट विनर्स तो आपको याद रखने हैं, ठीक है। सिमिलरली अगर मैं बात करता हूँ विंबलडन की, तो विंबलडन में मेंस सिंगल है मैथ्यू और मैक्स, एम एम से याद कर सकते हो, मैथ्यू मैक्स दोनों ही ऑस्ट्रेलिया से बिलोंग करते हैं। जबकि वुमेन्स डबल, अब देखिए वुमेन डबल तो कॉमन आने वाली, दैट इज कटरीना और बारबोरा, ठीक है। तो बहुत आसान है, चेक रिपब्लिक की दोनों ही हैं, अब यही आने वाली, अगले में भी यही होंगी, ठीक है, दैट इज वुमेन्स डबल में।
मिक्स डबल की बात करें तो नील और आप देख रहे डिजायर करके हैं दो जिन्होंने मिक्स डबल जीता है, ठीक है। चलिए लास्ट grand slam की ओर मूव करते हैं, that is जो सबसे लास्ट में होता है, that is US open 2022 की अगर हम बात कर रहे हैं तो इसका एडिशन कौन सा नंबर का था, इस बार का वन फोर्टी सेकेंड एडिशन है। तो ये आपका सबसे ओल्डेस्ट भी यही है, अभी मैंने आपको कुछ देर पहले बताया, ठीक है। अब हम बात करें, सॉरी ओल्डेस्ट में तो मैंने आपको क्या बताया था, अगर एक बार फिर से बताया तो ओल्डेस्ट मैंने क्या बताया था, अगर आपको याद हो तो मैंने ओल्डेस्ट में आपको विमिल्डन बताया था, यूएस नहीं बताया था, विमिल्डन बताया था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब हम वापस उसी में आते हैं, लास्ट वाले grand slam पे आते हैं अपने, that is US open 2022। और याद रखिएगा इसका कौन सा एडिशन था, वन फोर्टी सेकेंड एडिशन था। अब इसका मेंस सिंगल देखें तो मेंस सिंगल है कार्लोस करके जो स्पेन का पर्सन है उसने जीता है क्या, मेंस सिंगल। और वुमेन सिंगल की बात करें तो देखिए वही पर्सनालिटी आ गई इगा स्वातिक, जिसका नाम अभी हमने कुछ देर पहले देखा था, जो पोलैंड से बिलोंग करते हैं। अगेन रनर आप देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है, रनर अप यहाँ पर मेंशन है। याद करने की जरूरत, रनर अप को एक बार गो थ्रू करने की जरूरत है, याद करने की जरूरत कर लेना एक बार एटलीस्ट सिंगल्स वालों को तो याद कर ही लेना, ठीक है, कि कौन रहा है। पीडीएफ मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे आपको मिल ही जाएगी, ओके। और अगर देखा जाए मेंस डबल तो ये इंपॉर्टेंट है, राजीव राम, देखिए नाम सुन के लग रहा है इंडियन है, बट ये इंडियन नहीं है, यूएसए से बिलोंग करता है। ये क्वेश्चन कभी एग्जाम में फ्रेम किया जा सकता है। और जोए जो यूके से बिलोंग करते हैं, ये मेंस डबल का हो गया। वुमेन्स डबल में देखिए वही कटरीना बारबोरा, मैंने बताया सब कॉमन है, बस फ्रेंच दैट इज फ्रेंच को डाल दो, बाकी तीनों वुमेन्स डबल इन्होंने ही जीता है, ठीक है। मिक्स डबल की बात करें तो स्ट्रोम और जॉन जो हैं उन्होंने मिक्स डबल जीता है, ठीक है। तो ये देखिए ये सारे grand slam जो अभी न्यूज़ में थे वो मैंने आपको कवर कर दिए 2022 में। अब आपके दिमाग में सर सबसे ज़्यादा grand slam आज तक किसने जीता, अगर मैं मेल की बात करूँ, कोई मेल से रिलेटेड क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में आप देखोगे तो याद रखिएगा सबसे ज़्यादा grand slam जीता है राफेल नडाल ने 22 टाइम्स, रिमेंबर, ठीक है, जो स्पेन से बिलोंग करते हैं। सेकेंड नंबर पर है नोवाक जोकोविच जो सर्बिया से बिलोंग करते हैं 21 टाइम्स, और रॉजर फेडरर जो स्विट्जरलैंड से बिलोंग करते हैं उन्होंने जीता है 20 टाइम्स, रिमेंबर। रॉजर फेडरर का नाम इस बार नहीं था, आपने देखा होगा, बहुत बहुत फेमस tennis प्लेयर रहे हैं, लॉन tennis प्लेयर रहे हैं, अभी इन्होंने रिटायरमेंट भी ले लिया है, तो न्यूज़ में भी रहे रॉजर फेडरर, ओके। तो ये भी आपको याद रखना है। सबसे ज़्यादा grand slam लोग कभी-कभी रॉजर फेडरर इमोशंस पे आके लगा देते हैं, बट करेक्ट आंसर इसका नडाल है, रिमेंबर, ठीक है। तो यहाँ पर जितने भी grand slam थे वो मैंने आपको बता दिया है। पीडीएफ टेलीग्राम ग्रुप पे अवेलेबल हो जाएगी, ठीक है, वहां से आप तुरंत डाउनलोड कर लो टेलीग्राम ग्रुप पे, और मेरा Application डाउनलोड कर लो। अगर मेरे कोर्सेज जानना चाहते हो, पॉलिटी, ज्योग्राफी, हिस्ट्री पढ़ना चाहते हो, तो आप मेरे कोर्सेज को ज्वाइन करो, वहां पर मैं आपको सारे कोर्सेज के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा। नोट्स चाहते हो, Handwritten Notes कोरियर के थ्रू आपके घर तक Handwritten Notes प्रोवाइड किए जाएंगे। प्लस जो लोग एसएससी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, रिमेंबर उसकी टेस्ट सीरीज मेरे पास अभी लॉन्च की है मैंने, तो उसकी टेस्ट सीरीज आप देख सकते हो। उसकी टेस्ट सीरीज की डिटेल्स, उसका डिस्क्रिप्शन याद रखिएगा, लिंक मैं ऐप का मेंशन कर रहा हूं, आप जाइए वहां, मैंने फ्री टेस्ट भी रखे हुए हैं। आप पहले टेस्ट को एक बार फ्री टेस्ट को अटेम्प्ट करिए, आपको टेस्ट सीरीज पसंद आए तो ही परचेस करना। थ्री हंड्रेड रुपीज़ में मैं आपको करीब हज़ार टेस्ट देने जा रहा हूँ एसएससी के, रिमेंबर, तो बहुत सस्ती है, एक बार उसके फ्री टेस्ट भी अटेम्प्ट कर लो, सेक्शन वाइज, प्रीवियस ईयर सब कुछ उस पर मैंने मेंशन कर दिया, तो एक बार जरूर विजिट जरूर करना, ठीक है।
और अगर आप यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हो तो हमारा तो कंप्लीट कोर्स ही है। यूपीएससी के लिए हम ऑलरेडी स्पेशलाइज है, आपको पता होगा। तो कंप्लीट प्री प्लस मेंस का कोर्स है जहाँ पर आपको सारी डिटेल्स मिलेंगी। आपको कोई भी दिक्कत हो आप पर्सनल गाइडेंस के थ्रू आपको पढ़ाते हैं। कैसे एग्जाम प्रिपरेशन कर सकते हैं यूपीएससी के लिए, उसके लिए आपको हमसे कॉन्टैक्ट करना पड़ेगा। Application को डाउनलोड करो, वहाँ पर भी डिस्क्रिप्शन मेंशन है, पर आप पर्सनल लेवल पे कांटेक्ट करना चाहते हो तो नंबर भी नीचे दिया हुआ है, आप कॉल कर सकते हो, हम आपको हेल्प करेंगे। ओके, तो यहाँ पर grand slam जो थे, जो बहुत ही सिंपल सेंस में मैंने आपको बता दिए हैं कि क्या-क्या थे, कौन-कौन विनर्स रहे हैं, कैसे आपको याद करना है। आप चाहे इसका पीडीएफ में टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करके ले सकते हैं। वीडियो को लाइक जरूर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और अपने फ्रेंड्स तक इस वीडियो को ज़रूर शेयर करो। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो ज़रूर शेयर करो। Thank you.